नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं Kamaldevrai और आपने एक बार फिर देखना शुरू कर दिया है आपका अपना चैनल the Ghazipur. दोस्तों मेरे साथ इस समय दो ऐसे माँ बाप हैं जो लॉकडाउन के चलते ही अपने बच्चों से, अपने जिगर के टुकड़ों से दूर हैं। यानी इनके लड़के अपने छोटे बच्चे जिसकी उम्र महज एक साल कुछ महीने है कि दवा के लिए उसको लेकर गए थे पश्चिम बंगाल और वहाँ पर वो लॉकडाउन के चलते फंस गए। उन्होंने वापस आने का भी प्रयास किया जब चौदह माह अप्रैल को कहा गया था कि लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, लेकिन फिर प्रधानमंत्री जी के द्वारा लॉकडाउन को तीन मई तक बढ़ा दिया गया। वो इस समय अपने एक दूर के रिश्तेदार के पास रुके हुए हैं। आप समझ सकते हैं, चूँकि दूर के रिश्तेदार हैं तो वो लोग भी चाहते हैं कि ये लोग जल्द से जल्द अपने घरों तक चले जाएं। अ, वैसे इस समय में चाहे दूर के रिश्तेदार हों चाहे रिश्तेदार न हों, इंसानियत भी एक अ, इंसानियत का भी रिश्ता होता है। तो मुझे तो यही लगता है कि अगर मेरे यहाँ भी कोई व्यक्ति ऐसा रुक जाए तो उसको अपने भाई के समान, अपने अ, जो हम अपने परिवार के सदस्यों के साथ व्यवहार करते हैं उसी व्यवहार के साथ मुझको उसको सुरक्षित रखना कहीं ना कहीं मेरा कर्तव्य है। लेकिन वो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं। क्या है इसके पीछे वजह, ये तो वही जाने बेहतर। खैर इनसे बात करते हैं और आ, इन्होंने मुझे विशेष आग्रह से बुलाया। इनके संदेशवाहक के रूप में अब्दुल मन्नान, आ, ये देखिए इनको थोड़ा सा इनका भी चेहरा दिखा दीजिए। इन्होंने जो है कि आकर मुझे इस बात की जानकारी दी कि भैया बहुत ही पीड़ित हैं श्री रामलाल गुप्ता, यूसुफपुर बाज़ार के हैं और ये बीमार हैं, इनकी पत्नी भी बीमार है, पैंसठ साल उम्र है और अगर आप इनकी आवाज़ नहीं उठाएंगे तो इनके साथ कोई दुर्घटना भी घटित हो सकती है। ये काफ़ी तनाव में है अपने बच्चे को लेकर। ये बताइए आपका क्या नाम होता है दादाजी?
रामलाल गुप्ता।
अच्छा, क्या समस्या है बताइए हमारे दर्शकों को।
वो चाहते हैं आना, वहाँ रुकना नहीं चाहते हैं। हाँ, वो जब तब कहते रहते हैं कि कब जाओगे कब जाओगे, कोशिश नहीं कर रहे हैं, यहाँ से आप चले जाइए। तो हम कहें कि ठीक है, जब तक हम कोशिश कर रहे हैं, डीएम साहब के यहाँ लेटर भेजे हैं, अगर हो जाएगा तो हम गाड़ी लेके आएंगे, आ, गाड़ी भेज देंगे, आप चले आना। हाँ, और छोटा बच्चा है, उसका तबीयत ख़राब रहता है, उसको यहीं पर बी एच यू में दिखाना है। और मान लेते हैं कि अगर कोई बात हो जाए यहाँ पर, हम माने दो मियाँ बीवी रहते हैं, अगर कोई बात हो जाए तो कोई कंधा देने वाला भी नहीं है। यही सब समस्या है। वो लड़का वहाँ भी परेशान है, रो रहा है।
अच्छा, आप, आप, आप बिल्कुल रोइए मत। आप पहले तो मैं कहूँगा कि आप हौसला बना के रखिए। आपकी ज़रूर बात को डीएम साहब भी सुनेंगे और मैं आपकी इस बात को मुख्यमंत्री तक भी पहुँचाऊँगा। सीएम पोर्टल पर भी मैं आपकी बात को रखूँगा। आप बिल्कुल पहले तो शांत हो जाइए, आप बिल्कुल मत घबराइए, आपकी पुकार ज़रूर सुनेंगे हमारे मुख्यमंत्री जी। कि आप बता रहे थे कि आपको कोई बीमारी भी है।
हाँ, वो कुछ हार्ट उट का है और सीने में दर्द होता रहता है और ये पेट में गैस वैस बनता है, हमको भी, हमारे बीवी को भी, दोनों आदमी हम लोग परेशान रहते हैं। यही सब समस्या है।
इस मामले में आपने यहाँ के जो अधिकारी हैं एसडीएम साहब, उनसे कुछ मुलाकात आप लोगों की?
ना, उनसे मुलाकात नहीं हुई है, वो दिनेश वर्मा की हैं, जाते आते हैं।
अच्छा, दिनेश वर्मा जो भाजपा के नेता हैं।
हाँ हाँ, तो वो लेटर पर एक ऑनलाइन निकलवाए थे, वो हम उनको दे दिए, वो अपना व्हाट्सएप पर वहाँ डीएम साहब के भेज दिए।
अच्छा।
तो अगर कहेंगे तो हम उनसे बात भी करा देंगे। हम्म। हम कहते हैं कि जब तक अब वहाँ अपना चुपचाप, वो लोग हमेशा उसको खोदियाते रहते हैं, अब वो परेशान है, अब इसी वजह से ना, और हमारा भी तबीयत घबराता रहता है।
अच्छा, आप बिल्कुल मत घबराइए, हम लोगों के गार्जियन हैं हमारे ज़िले के डीएम साहब, और ज़रूर वो इस पुकार को सुनेंगे। देखिए, एक वयोवृद्ध ये व्यक्ति हैं सर, और ये मरीज भी हैं। मेदांता से आपका इलाज चलता है?
हमारा
अच्छा, आपका इलाज, देखिए ये माता जी हैं उनकी। अच्छा, जो आ, बच्चे आपके फंसे हुए हैं पश्चिम बंगाल में, उनका नाम क्या है?
स्वयं गुप्ता।
शिवम गुप्ता नाम है। और आपका?
प्रभावती देवी।
प्रभावती देवी। क्या समस्या माता जी आपको रहती है?
हमको कभी कभी ऐसा पेट में गैस बन जाता है कि हम रात भर उल्टी करते करते एकदम से थक जाते हैं, तो हमको मेहंदी के यहाँ ले जाते हैं, पानी उनी चढ़ता है तब जा कर के ठीक होते हैं। सबसे बड़ी परेशानी है, ठेहुना से उठ बैठ नहीं जाते हैं, बड़ी परेशान है। इसको डॉक्टर ऑपरेशन करने को कहा था, तो हम तो अभी जाने वाले थे, तब से तो मेरा लड़का वहाँ फंस गया, हम नहीं गए हैं। अब दवाई वही बनारस से मंगा कर खाते हैं, किसी तरह से झाड़ू बर्तन थोड़ा बहुत खाना बना कर हम लोग अभी इस समय खा लेते हैं। क्या करें, एक टाइम सब्जी बनाते हैं, दोनों टाइम खाते हैं। बड़ी परेशानी हमको है।
अब होने से।
आप देख सकते हैं ये दवा की पर्ची है, ये मेदांता हॉस्पिटल की है और ये वन एम जी से ऑनलाइन मंगाई जाती है। यहाँ पर ये दवा मिल नहीं पाती है।
आ, ये माता जी की पर्ची है और इनके दोनों घुटने भी जो है कि प्रत्यारोपित कराने हैं, सर्जरी करानी है दोनों घुटनों की। आपने देखा भी कि ये कैसे चल रही थी, इन्हें चलने में भी काफ़ी कठिनाई है। और डीएम साहब, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस पुकार को सुनेंगे। सीएम साहब, मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि इस पुकार को सुनेंगे और एक बूढ़े असहाय माता-पिता की सहायता के लिए ज़रूर आप कोई ठोस कदम उठाएंगे। और मैं इनके जब किचन में आया हूँ, किचन का भी दृश्य थोड़ा सा दिखा दें हमारे कैमरामैन। ये इनका किचन है, मैं किचन के पास हूँ। तो जब मैंने इनसे पूछा कि खाने पीने की आपकी व्यवस्था कैसे चल रही है, तो इन्होंने बताया कि जब हिम्मत होती है तो बाबू खाना बना लेते हैं, कई बार हिम्मत नहीं होती है। जब हिम्मत नहीं होती है तब कैसे आप लोग खाते पीते हैं?
सतुआ मंगा कर खा लेते हैं।
अच्छा, सतुआ मंगा कर आप लोग खा लेते हैं।
हाँ।
मैं समझ सकता हूँ कि डीएम साहब के भी हृदय में ये वेदना ज़रूर उभर रही होगी इन माता-पिता के दर्द को देखकर, और ज़रूर इस वेदना को समझते हुए हमारे जनपद के डीएम श्री ओम प्रकाश आर्य जी कुछ ठोस कार्रवाई, कुछ ठोस कदम इनको लेकर उठाएंगे।